Neelam Sanjiv Reddy Desh Ke iklaute ऐसे राष्ट्रपति जो निर्विरोध चुने गए थे। Neelam Sanjiv Reddy उन्नीस सौ सतहत्तर से उन्नीस सौ बयासी तक भारत के छठे राष्ट्रपति थे। वो जैसे ही इस पद पर आसीन होते हैं, वो अपने साथ तीन उपलब्धियां और जोड़ देते हैं। पहली, वो निर्विरोध चुने जाते हैं। दूसरी, वो पहले ऐसे राष्ट्रपति बने हैं जो सबसे कम उम्र के थे। और तीसरी, वो पहले गैर कांग्रेसी राष्ट्रपति बनते हैं। इन उपलब्धियों से Neelam Sanjiv Reddy का कद तो बढ़ जाता है, लेकिन क्या आपको लगता है कि ये सब इतना आसान रहा होगा? इसको जानने के लिए हमें आठ साल पहले की कहानी को जानना होगा। ये कहानी शुरू होती है उन्नीस सौ उनहत्तर में, जब देश में राष्ट्रपति के चुनाव का ऐलान होता है और उस समय Neelam Sanjiv Reddy लोकसभा के अध्यक्ष हुआ करते थे और डॉक्टर जाकिर हुसैन देश के राष्ट्रपति हुआ करते थे। लेकिन डॉक्टर जाकिर हुसैन की अचानक मृत्यु हो जाती है। उसके बाद देश में राष्ट्रपति के चुनाव का ऐलान होता है और लोकसभा अध्यक्ष पद से इस्तीफा देने के बाद Neelam Sanjiv Reddy राष्ट्रपति के लिए अपना नामांकन दायर कर देते हैं। लेकिन पेच अब यहाँ फंस जाता है कि इंदिरा गांधी Neelam Sanjiv Reddy के नाम को लेकर नाखुश थी। भगवती शरण मिश्र अपनी किताब में इसका उल्लेख भी करते हैं कि उन्नीस सौ उनहत्तर में इंदिरा गांधी के खिलाफ देश भर में नाराजगी थी। यहाँ तक कि कांग्रेस के कई नेता भी इंदिरा गांधी के खिलाफ खड़े हो गए थे और जो कांग्रेस के इंदिरा विरोधी गुट था, उन्होंने Neelam Sanjiv Reddy के नाम को लेकर पहले प्रेफरेंस करने की गुजारिश की थी। लेकिन इंदिरा गांधी चाहती थी कि वीवी गिरी राष्ट्रपति बने, क्योंकि वो उस समय देश के उपराष्ट्रपति हुआ करते थे और इंदिरा गांधी का मानना था कि वो इस पद के लिए ज़्यादा योग्य हैं। लेकिन कांग्रेस के कई नेता वीवी गिरी के नाम को लेकर सहमत नहीं हुए या यूं कहें कि एकजुट नहीं हुए। उसके बाद उपराष्ट्रपति पद से वीवी गिरी इस्तीफा दे देते हैं और वो निर्दलीय रूप से राष्ट्रपति का चुनाव लड़ते हैं। इनडायरेक्टली इंदिरा गांधी उनको समर्थन भी करती है और इतना ही नहीं, इंदिरा गांधी वोटिंग से पहले मतदाताओं से अपील भी करती है और इंदिरा गांधी की ये अपील काम कर जाती है और वीवी गिरी को इस राष्ट्रपति चुनाव में जीत हासिल होती है और वो राष्ट्रपति बनते हैं। इस हार के बाद Neelam Sanjiv Reddy काफ़ी हताश होते हैं और वो राजनीति से संन्यास लेकर सबको चौंका देते हैं। संन्यास लेने के बाद रेड्डी अपने पैतृक गांव में जाकर रहने लग जाते हैं। लेकिन सवाल अब ये है कि जब वो संन्यास ले ही लेते हैं तो उनकी राजनीति में फिर से वापसी कैसे होती है और वो कैसे देश के राष्ट्रपति बन जाते हैं।
दरअसल इसके पीछे भी एक छोटी सी कहानी है। जेपी नारायण या यूँ कहें कि जयप्रकाश नारायण, जो कि जनता पार्टी के एक नेता थे, उन्नीस सौ सतहत्तर में आते आते देश में काफ़ी कुछ बदल चुका था। उन्नीस सौ पचहत्तर में देश आपातकाल को झेल चुका था और इस आपातकाल के बाद इंदिरा गांधी की सरकार को देश ने उखाड़ फेंका था और जनता पार्टी की सरकार उन्नीस सौ सतहत्तर में आ गई थी। इन्हीं उन्नीस सौ सतहत्तर के आम चुनाव में हैदराबाद में जेपी नारायण एक सभा को संबोधित कर रहे थे और उसी सभा की भीड़ में Neelam Sanjiv Reddy भी खड़े हुए थे। जैसे ही जेपी नारायण Neelam Sanjiv Reddy को देखते हैं तो उनको मंच पर आमंत्रित करते हैं और उनको कन्विंस करने की कोशिश करते हैं कि वो राजनीति से संन्यास तोड़ दें और फिर से एक बार अपनी किस्मत आजमाएं। वो जेपी नारायण की बात को मान लेते हैं और वो फिर से राजनीति में आ जाते हैं। राजनीति में आने के बाद जनता पार्टी की सरकार उन्हें लोकसभा का अध्यक्ष बना देती। ये बात थी 26 मार्च उन्नीस सौ सतहत्तर की, जब उन्हें छठी बार लोकसभा का अध्यक्ष बनाया जाता है। लेकिन दुर्भाग्य देखिए, उसी दौरान उस समय के राष्ट्रपति फखरुद्दीन अली अहमद की मृत्यु हो जाती है और एक बार फिर से रेड्डी का कार्यकाल पूरा नहीं हो पाता और लोकसभा अध्यक्ष से वो इस्तीफा देकर एक बार फिर से राष्ट्रपति का चुनाव लड़ने चले जाते हैं। इस बार जनता पार्टी उन्हें राष्ट्रपति पद का उम्मीदवार बनाती है और वो ये चुनाव सिर्फ एक ही शर्त पर लड़ते हैं कि उनका कोई भी विरोध नहीं करेगा, वो सर्वसहमति से चुने जाएंगे तो वो राष्ट्रपति का पद लेंगे, वरना नहीं लेंगे। और ठीक हुआ भी वैसे ही जैसा वो चाहते थे। कांग्रेस ने भी उनका ज़्यादा विरोध करने की कोशिश नहीं की और वो देश के छठे राष्ट्रपति चुने गए। और वहीं चुनाव आयोग के मुताबिक कहा जाता है कि इस चुनाव के लिए 36 निर्दलीय उम्मीदवारों ने नामांकन किया था और कहा यह भी जाता है कि नाम वापसी की आखिरी तारीख को इन सभी ने अपना नाम वापस ले लिया था और Neelam Sanjiv Reddy दोपहर तीन बजे राष्ट्रपति घोषित कर दिए जाते हैं। 25 जुलाई उन्नीस सौ सतहत्तर को वो राष्ट्रपति की शपथ लेते हैं और अपना कार्यकाल पूरा करने के बाद वो अपने पैतृक गांव चले जाते हैं।